हेलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे इस यूटूब चैनल में और आज हम बात करेंगे बैंक निप्टी का जो विकली ब्रेकाउट लेवल है आपके स्क्रीन के सामने दीख रहा है 22,800 के उपर अगर ये क्लोजिंग हो जाता है आने वाले ट्रेडिंग सेसन में तो इस हपते का ब्रेकाउट लेवल है मैं इसके उपर एक तेजी की उमीद की जा सकती है जिसका रेजिस्टेंस 23,500 के आसपास मिलने की कोसिस करेंगा लेकिन 22,160 के नीचे अगर क्लोजिंग हो ज ब्रेकाउट लेवल के ब्रेसिस पे देखा जाए निचले लेवल से तो 22,400 और 22,500 ये एक इंपोंटन्ट रेजिस्टेंस है अगर 22,556 के उपर सस्टेंड कर जाता है तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल 22,800 आता है तो 22,800 जो हमारा अगर देखा जाए तो ये वाला काउट का सिगनल देडा है जिसका टार्गेट 23,250 के आसपास है और विकली रजिस्टेंस 23,500 के आसपार दिख रहा है तो इमपोंटन्ट टार्गेट 24,000 के भी रास्ते खुल सकते है लेगि इस हफते 23,500 और नीचे में 22,160 अगर अप्ट्रेंड में रहना है तो यहां से इस लेबल तक रहने के पूरे-पूरे आसार हो सकते हैं यह रहा study for the bank ने पई अब हम बात करते हैं निप्टी का ब्रेक आउट लेवल 11,600 के ऊपर है जो एक जैक फिगर जो 11,583 इसके ऊपर है और नीचे जो सपोर्ट है 11,340 के आसपास यह दोनों डेवल अपसाइड और लिखा गया है बजार में 11,464 के ऊपर की closing तो आने वाले time में अगर इसके ऊपर चलता है तो major resistance 11,800 तक के target खुल जाएंगे major resistance target 1 होगा 11,660 इसके ऊपर चलने के बाद यह confirm हो जाएगा कि easily 11,780, 770 का जो reset high लगा था उसको break करके 11,870 तक easily जा सकता है लेकिन अगर इस level के नीचे trade करने लगता है तो फिड क्या हो सकता है फिर नीचे के level खुल जाएंगे इसके लिए नीचे जो support है 11,670 इस level के नीचे अगर closing हो जाती है तो पहले भी discuss किया हुआ है हमने तो हम 11,60 की तरफ चल पढ़ेंगे उमीद क्या है तो उमीद level को watch आने वाजा trading session में बजार खुद ऊपर के रास्ते खुद तया करने वाला है यह मेरा भी हुआ है आकि नीचे के level तूटते हैं तो फिर हमें conscious रहना है बजार के तेजी के प्रति तो downside open हो सकते हैं तो यह रहा नेप्टी और बैंक नेप्टी का weekly level analysis वीडियो अच्छा लगे तो like and share करें और जो भी ट्रेडिंग या investment decision ले अपने financial advisor से राय ले करके क्योंकि यह वीडियो only for educational learning purpose से बनाया जाना है थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो के बाट